सभी हनुमान भक्तों को मेरा राम राम। और जो भी भक्त आज पहली बार हमारे साथ जुड़े हैं, मुझे सुन रहे हैं, उन सभी का स्वागत करती हूँ हमारी प्यारी फैमिली श्री HANUMANT SADHNA RAHASYA पर। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि hanuman ji को प्रसन्न करने का सबसे सरल सुगम अगर कोई साधन है तो वो है वो है श्री hanuman chalisa. श्री hanuman chalisa का पाठ करने से व्यक्ति के अंदर गजब का उत्साह आता है, गजब का आत्मविश्वास आता है और व्यक्ति ऐसा क्या कार्य है जो कर नहीं सकता। आज मैं आपको hanuman chalisa के संकल्प की बहुत ही सुंदर, बहुत ही सरल और बहुत ही साधारण विधि बताने जा रही हूँ। अगर आप इस विधि से hanuman chalisa का संकल्प लेते हैं तो आपको निश्चित ही आपके कार्य में सफलता मिलेगी, जिस कार्य की पूर्ति के लिए आप संकल्प ले रहे हैं। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि जब हम hanuman chalisa का पाठ करते हैं तो हमारे अंदर एक गजब की ऊर्जा का प्रचार प्रसार होता है। और हम वैसे hanuman chalisa का पाठ अगर दैनिक रूप से करते हैं तो हमें किसी प्रकार के संकल्प की आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन हम किसी विशेष काम की पूर्ति के लिए, विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए अगर hanuman chalisa का पाठ कर रहे हैं तो हमें संकल्प लेने की आवश्यकता पड़ती है। इस संकल्प को दोस्तों आपको शुरुआत के प्रथम दिवस में करना होता है और आखिरी में इस संकल्प को कैसे समापन करना है उसके विषय में भी बताऊंगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि आपको hanuman chalisa का संकल्प किस प्रकार से लेना है। तो जब भी hanuman chalisa के पाठ का आप संकल्प लें तो सर्वप्रथम आपको करना क्या है, hanuman ji की एक प्रतिमा जो है आपके घर में होनी चाहिए। यानी कि आप अगर पाठ करना चाहते हैं, hanuman chalisa का संकल्प लेना चाहते हैं, पास hanuman ji की मूर्ति या फ़ोटो या कोई आपके पास इमेज ज़रूर होनी चाहिए। क्योंकि अगर आप संकल्प ले रहे हैं और hanuman ji के सामने बैठकर उस पाठ को नहीं करेंगे तो आपको वो प्रसन्नता, वो आपके अंदर ऊर्जा नहीं आ पाएगी। तो सबसे पहले आपको hanuman ji की एक प्रतिमा, मूर्ति लेनी है। और अगर आपके घर में इस प्रकार की सुविधा नहीं है तो आप अपने घर के आसपास किसी मंदिर में भी जाकर इस संकल्प को ले सकते हैं। और वहाँ पे आपको hanuman ji की प्रतिमा को नहलाने की, वस्त्र बदलने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि वहाँ बाबा की सेवा नित्य होती है। तो किस प्रकार से आपको संकल्प लेना है कि आपको जब आपके पास hanuman ji की एक प्रतिमा है, आपके पास मूर्ति है, आपको hanuman chalisa का पाठ प्रारंभ करने से पहले सर्वप्रथम भगवान श्री राम का आवाहन करना बहुत ज़रूरी है।
इस बात को दोस्तों गांठ बांध लीजिए कि अगर आप हनुमान चालीसा का संकल्प ले रहे हैं या आप hanuman ji की किसी भी पाठ का संकल्प ले रहे हैं तो सर्वप्रथम आपको राम जी का आवाहन ज़रूर से ज़रूर करना होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि अपने हाथ में थोड़ा सा जल लेके उसमें एक फूल डालिएगा, उसमें दो दाने चावल के डालिए और राम जी का नाम लेते हुए उस जल को पृथ्वी पर गिरा दीजिए और एक माला आपको राम नाम की, यानी कि 108 बार आपको श्री राम नाम का जाप करना है। उसके बाद आपको करना क्या है कि पाठ करने का दोस्तों आपको समय जो है निर्धारित करना है। अगर आप किसी मनोकामना पूर्ति के लिए संकल्प ले रहे हैं तो आपको उस पाठ का समय निर्धारित करना होगा। ऐसा नहीं है कि कभी सुबह कर लिया, कभी दोपहर में कर लिया, कभी शाम को करना है, नहीं। अगर आप संकल्प ले रहे हैं तो आपको पाठ का एक नियम समय निर्धारित करना होगा कि मैं सुबह करूँगा या मैं दोपहर में करूँगा या रात में करूँगा। जब आपके पास टाइम हो तब आप इस पाठ को करें। अगर आप संकल्प ले रहे हैं, अगर आप नियमित ऐसे ही पाठ करते हैं श्री हनुमान चालीसा का, तो आप इसे कभी भी कर सकते हैं। पाठ करने के लिए दोस्तों आपको एक साफ सुथरे स्थान की आवश्यकता है, यानी कि आप जिस जगह पाठ करेंगे वहाँ पहले आपको सफाई करनी होगी। पाठ करने से पहले ऐसा नहीं कि इधर भी कूड़ा पड़ा हुआ है, इधर सामान बिखरा हुआ है, आपका आसन गंदा है, ये सब आपको नहीं करना है। आसपास की जगह को साफ कर लीजिएगा, शांति का माहौल बनाइए और जिस मंदिर में या अलमारी में जहाँ भी आपके भगवान जी हैं उसे बिल्कुल साफ़ सुथरा कर लीजिए। प्रथम दिवस आपको ऐसा करना है, वहाँ पर आपको hanuman ji को स्थापित करना है। याद रखिएगा कि घर के ईशान कोण में पूजा स्थल या मंदिर होना चाहिए, क्योंकि ईशान कोण जो होता है वो भगवान का, आपको आपके पास जो तस्वीर है, जो मूर्ति है, उसे गंगा जल से आपको पवित्र करना है। यानी कि आप अपने पास गंगा जल ज़रूर रखिए और अगर गंगा जल आपको लाने में दिक्कत हो रही है, कोई परेशानी है, तो आपके घर में जो भी पानी है लेकिन उसको साफ़ होना चाहिए, उसी पानी से आपको उस प्रतिमा को साफ़ कर देना है। फिर उन्हें वस्त्र पहनाने हैं, तुलसी की माला पहनानी है और जनेऊ अवश्य पहनाइएगा। अगर आप महिला हैं तो आप hanuman ji को वस्त्र, जनेऊ और तुलसी की माला नहीं पहना सकती हैं। अगर आप तो आप किसी और से घर में जो भी हो उनसे करा सकते हैं। का पाठ शुरू करने से पहले आपको चमेली के तेल का एक दीपक ज़रूर जलाना चाहिए और चमेली के तेल अगर आपके घर में नहीं है तो आप शुद्ध घी का दीपक भी जला सकते हैं। यानी कि आपने शुरुआत कहाँ से की कि hanuman ji की प्रतिमा को आपने साफ़ सुथरे आसन में बिठाया, लाल कपड़ा बिछा लिया उस पर, उसके बाद उस प्रतिमा को रखा, प्रतिमा को आपने गंगा जल से नहलाया, गंगा जल से नहलाने के बाद आपने वस्त्र, जनेऊ, तुलसी की माला पहना दी, उनको टीका, रोली चंदन लगा दिया। फिर आपने उसके बाद प्रसाद का, उसके बाद जो भी, फिर आपने जो भी आपके घर में भोग लगाने के लिए हो उस भोग को रख दिया। कोशिश कीजिएगा कि जब आप प्रथम दिन इस संकल्प को लें तो hanuman ji का पसंदीदा भोग अर्पित करें, जैसे बूंदी है और लड्डू है। और सबसे अच्छा होता है कि अगर आप गुड़ चने का भोग लगाते हैं तो hanuman ji बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाते हैं। दीपक जलाने के बाद, भोग लगाने के बाद अपने आसन पे जब आप बैठे हैं, आसन ध्यान रखिएगा कि लाल रंग का होना चाहिए और कुश का आसन हो तो बहुत अच्छा होता है। आसन पर बैठकर आपको राम जी का आवाहन करना है। आवाहन करने की विधि मैं बता चुकी हूँ। उसके बाद राम जी के नाम की एक माला करनी है। उस माला को करने के बाद आपको क्या करना है कि दाहिने हाथ में फिर थोड़ा सा जल, पुष्प और चावल का और जो भी आपकी मनोकामना है, जिस कारण से आप इस संकल्प को उठा रहे हैं, उसे बाबा के सामने आपको बोल देना है कि मैं इस संकल्प को इसलिए कर रहा हूँ कि मेरी ये मनोकामना है, मेरी ये प्रॉब्लम है, या मैं ये चाहता हूँ। उस जल को आपको पृथ्वी पर छोड़ देना है दोस्तों। उसके बाद आपको लिया है पाँच पार्ट का, ग्यारह पार्ट का, इक्कीस पार्ट का, ये आपके सामर्थ्य के और टाइम के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने पार्ट का संकल्प लेते हैं, लेकिन कम से कम पाँच पार्ट का संकल्प आपको लेना पड़ेगा। उसके बाद आप अपने पाठ को ख़त्म कीजिए श्री हनुमान चालीसा के, फिर hanuman ji की आरती कीजिए और उस प्रसाद को अपने घर में बांट दीजिए। और लगातार आपको ग्यारह दिन तक एक ही समय पर एक ही स्थान पर hanuman chalisa के उतने ही पाठ करने हैं जितने आपने पहले दिन किए थे। आखिरी वाला दिन जब आएगा, जिस दिन आपके पाठ का समापन है, दोस्तों याद रखिएगा कि बीच में आपका ब्रह्मचर्य पालन खंडित नहीं होना चाहिए। आपको बाहर का कहीं भी कुछ खाना पीना नहीं है, परहेज कीजिएगा। लहसुन प्याज आपको नहीं खानी है, नॉनवेज तो बिल्कुल भी नहीं छूना है। और आप लोग जो अल्कोहल लेते हैं, कुछ लोग शराब पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, उससे भी आपको बचना है, क्योंकि ये सब चीज़ें hanuman ji की पूजा में वर्जित बताई जाती हैं। तो इसलिए आप ग्यारह दिन तक पूरा सात्विक आहार लेंगे, इससे आपके हनुमान चालीसा पाठ के संकल्प का आपको और ज़्यादा लाभ मिलेगा। जब आखिरी वाला दिन होगा तो उस दिन भी आपको पूरा वैसे ही हनुमान चालीसा का जितने आपने संकल्प लिया है, संकल्प के बाद आप उस प्रसाद को बांट दीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि चाहे दो ही व्यक्ति को, लेकिन आपको किसी भूखे को भोजन कराना है, या तो अपने घर में बुला के करा दीजिए और नहीं तो आप पैकेट बना के अपनी सुविधा के अनुसार मंदिर में जाकर किसी दो व्यक्ति को, पांच व्यक्ति को जितनी आपकी इच्छा हो, जितना आपका सामर्थ्य हो, उसे आपको बांट देना है। इस तरीके से जब आप कोई संकल्प करेंगे तो यकीन मानिए कि आपकी मनोकामना पूरी होने से कोई भी रोक नहीं सकता। स्वयं hanuman ji उस मनोकामना को पूरी करेंगे और भगवान राम के सहयोग से वो मनोकामना आपकी बहुत जल्दी ही पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों, मुझे लगता है आपको हनुमान चालीसा संकल्प की पूरी विधि समझ में आ गई होगी। अगर आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद दोस्तों।